नमस्कार दोस्तों, Cooking with himanshi चैनल पर आप सभी का स्वागत है। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आलू की एक लाजवाब रेसिपी। आलू सभी बच्चे हों या बड़े हों, सभी को बहुत पसंद आती है। तो आज हम बनाएँगे एक ऐसी ही सब्ज़ी जो खाने में बहुत ही टेस्टी और बनाने में बहुत ही आसान है। तो आइए हम बनाते हैं दही मसाला आलू। तो शुरू करते हैं इसे बनाने की विधि। सबसे पहले हमने आलूओं को उबालकर छील लिया है, यह अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इन्हें एक फोक की सहायता से प्रिक करेंगे, मतलब इनमें गोदेंगे, इनमें छेद करेंगे, ताकि जब हम इन्हें फ्राई करें तो जो मसाला है वो इनके अंदर अच्छे से सोख हो जाए, ऑब्ज़र्व हो जाए। हमने इन्हें हर तरफ से गोद लिया है। आपको दिख रहा होगा कि हमारे आलूओं में हल्के हल्के छेद हो गए हैं। अब हम इन आलूओं को डीप फ्राई करेंगे। उसके लिए हमने एक कढ़ाई में तेल गरम करने रख दिया है। तेल जब अच्छे से गरम हो जाए तब हम इन आलूओं को उस तेल में भूनेंगे। आप इन आलूओं को तेल में तभी डालें जब यह तेल अच्छे से गर्म हो जाए, वरना आलू कढ़ाई के तले से चिपक जाएगा। अब हमारा तेल गर्म हो चुका है और हमने अपने आलू उसमें फ्राई कर लिए हैं। यहाँ पर आलूओं का रंग हल्का ब्राउन हो चुका है, लेकिन हमें इन्हें और ज़्यादा ब्राउन करना है ताकि यह और ज़्यादा अच्छे से पककर सारी ग्रेवी सोख सके। तो जब ये अच्छे से लाल हो जाएं तब हम इन आलूओं को तेल से निकाल लेंगे। अब हमारे आलू भुनकर अच्छे से रेडी हो चुके हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। और देखिए, यह आलू बाहर से दिखने में एकदम क्रिस्प है और अंदर से उतना ही मुलायम। जैसे कि वीडियो में दिखाया गया है, ये आलू अंदर तक पक चुका है और काफ़ी सॉफ्ट है। अब हम ग्रेवी बनाते हैं। उसके लिए कढ़ाई में दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे और उसे गर्म होने देंगे। अब हम इसमें अपने मसाले ऐड करेंगे। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब उसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून ऑफ जीरा, एक छोटी चम्मच जीरा। अब इस जीरे के भुनने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को भी तेल में मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे तीन छोटे चम्मच धनिया पाउडर। धनिया पाउडर बहुत ही टेस्टी लगता है इस रेसिपी में, तो इसे इग्नोर ना करें और इसे ज़रूर डालें। साथ ही हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च।
लाल मिर्च की मात्रा आप अपने स्वाद अनुसार घटा या बढ़ा सकते हैं। अब हम इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे। मसाले हर रेसिपी में भून लीजिएगा ताकि इनकी महक अच्छे से बाहर आए। अब हमने उसमें डाला है हरी मिर्च, इसे भी हम मसाले के साथ भून लेंगे। साथ ही में हमने ऐड किया है अदरक। यह दोनों भी अच्छा फ्लेवर देते हैं हमारी ग्रेवी को। अब हम इस मसाले को काफ़ी अच्छे से भून लेंगे ताकि हमारी अदरक और हरी मिर्च भुन जाए। अब हम इस मसाले के भुनने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे नमक। हमने यहाँ पर आधा टीस्पून काला नमक इस्तेमाल किया है। काला नमक और सादा नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। हमने यहाँ पर आधा छोटी चम्मच काला नमक और साथ ही में एक छोटी चम्मच सफ़ेद नमक का इस्तेमाल किया है। अब हम इस नमक को भी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और डालेंगे इसमें टमाटर। हमने टमाटर को छोटे-छोटे पीसेस में काट के रखा था और इन्हें तेल निकलने तक भून लेंगे। जब धीरे-धीरे इनका तेल ऊपर आने लगे, हम इसे चलाते रहेंगे और टमाटर अच्छे से पक जाएगा और थोड़ा बहुत तेल ऊपर आ जाएगा, जैसे कि किसी भी ग्रेवी में आ जाता है। जब तक किसी भी ग्रेवी में तेल ऊपर तैर कर ना आए, उसका मतलब है कि ये वह ग्रेवी अच्छे से भुनी नहीं है। अब हम इस ग्रेवी में ऐड करेंगे दही। हमने यहाँ पर तीन छोटे चम्मच दही को फेंट कर यूज़ किया है। अब इस दही को भी हम टमाटर की ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे भी दो से तीन मिनट तक कलचे से चलाते हुए भून लेंगे। इसके ऊपर भी हमारा थोड़ा बहुत तेल तैरने लग जाना चाहिए, तभी यह ग्रेवी अच्छे से पककर तैयार होगी। दही के भुनने के बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे अपने फ्राई किए हुए आलू और ये सारी ग्रेवी हम अपने आलूओं के ऊपर अच्छे से चिपका देंगे। आप इस ग्रेवी के पकने तक और इसके सूखने तक इन आलूओं को मध्यम आंच पे चलाते रहें। यह ग्रेवी हल्की सी आलूओं पे चिपक जाएगी और आप चाहें तो इसे बिल्कुल सूखा भी कर सकते हैं, बिल्कुल ग्रेवी ना रहने दें, और चाहें तो आप ग्रेवी बढ़ाने के लिए थोड़ा सा दही और ऐड कर सकते हैं। अब हम इन्हें सजाएंगे। हमने इन्हें धनिए की पत्ती और दही डालकर सर्व किया है। यह खाने में बहुत ही टेस्टी है और बनने में इसे ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। यह रोटी, चावल आदि के साथ बहुत ज़्यादा स्वाद लगती है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर देखें और बनाना भी ट्राई करें।
अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ उसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।